A very special good evening to all of you my dear students. तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग ठीक होंगे, पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। दोस्तों आज की क्लास बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि आज की क्लास में हम लोग Bihar paramedical 2016 के मैथ्स के पेपर को देखेंगे, है ना। यानी Bihar paramedical 2016 का जो मैथ्स का पेपर था उसी पेपर को आज की इस क्लास में हम लोग सॉल्व करेंगे। और देखिए टोटल जो है 15 क्वेश्चंस पूछे गए थे 2016 में, तो यहाँ पे हम लोग टोटल क्वेश्चंस को करेंगे, ठीक है बच्चों। तो चलिए बच्चों क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो क्लास को स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी जानकारी है आप सभी विद्यार्थियों के लिए। और स्टूडेंट्स, यदि आप लोग कम समय में एकदम बेहतरीन तैयारी करना चाहते हैं, ऑल सब्जेक्ट पढ़ना चाहते हैं, हर एक वो टॉपिक पढ़ना चाहते हैं जो आपके एग्ज़ाम रेलेवेंट है, तो आप लोग कम समय में हमारे पेड कोर्स को लेकर भी अपनी तैयारी एकदम परफेक्ट तरीके से कर सकते हैं, है ना। तो इसके लिए जो है आपको यहाँ पर seven hundred ninety nine rupees फ़ी पे करना होगा। उसके बाद आपको क्लास का आईडी पासवर्ड, क्लास का लिंक और क्लास का जो रूटीन है वो भेज दिया जाएगा। क्लासेस जो है वो जूम ऐप पे चलेगा, डेली क्लासेस होता है, सप्ताह में सातों दिन क्लास होगा। उसके बाद वीकली डाउट सेशन चलता है और यहाँ पर आपको रिकॉर्डेड वीडियो भी मिलेगा, रिकॉर्डेड क्लासेस भी मिलेगा। और बच्चों क्लासेस जो है ये आपका बाई लैंग्वेज में चलेगा, यानी अगर आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं होगी, यदि आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट रहे हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं होगी। तो दोस्तों नया बैच आज से ही जो है स्टार्ट हुआ है, तो यदि आप लोग इस बैच को ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप लोग जो है दिए गए नंबर पे हमें कांटेक्ट कीजिएगा, आपको अधिक से अधिक जानकारी मिल जाएगी। और स्टूडेंट्स आपकी जानकारी के लिए बता दिया जाए कि काफ़ी बच्चे इस पेड कोर्स से जुड़ चुके हैं। तो चलिए मैं उन बच्चों का फीडबैक दिखा देता हूं कि पेड कोर्स को ज्वाइन करने के बाद उनको क्लास कैसा लगा। तो आइए आप लोग उन्हीं के कमेंट के माध्यम से थोड़ा सा देख लीजिए, उसके बाद मैं क्लास को स्टार्ट करता हूँ। तो स्टूडेंट जैसे कि आप लोग देख सकते हैं मैं टेलीग्राम के चैनल पर आ गया हूं और यहीं पे एक दिन जो है फीडबैक लिया गया था, बच्चों का पूछा गया था। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ मेरे ऐसे कितने स्टूडेंट हैं जो हमारे पेड कोर्स की मदद से अपनी तैयारी कर रहे हैं और उनकी तैयारी भी अच्छी चल रही है। आप सभी अपना फीडबैक जोड़ दीजिए। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं टीचर के द्वारा बच्चों का फीडबैक लिया गया था। तो यहाँ पे 137 कमेंट्स आए हैं स्टूडेंट के तरफ से। तो आप लोग यहाँ पर जो है बच्चों के कमेंट्स को पढ़ सकते हैं, बहुत अच्छा चल रहा है, है ना। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं student sir Sini Singh I am, मुझे बहुत अच्छा लगता है पढ़ने में, बहुत अच्छे से समझती भी हूँ। यहाँ तो बच्चों यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं काफ़ी बच्चों ने अपना फीडबैक दिया है पेड कोर्सेज के प्रति, ठीक है। तो अगर आप लोग जो है इंटरेस्टेड हो बच्चों तो आप लोग जो है इस पेड कोर्स को ज्वाइन करके अपनी तैयारी स्टार्ट कर दीजिए। बहुत ही कम समय बचा हुआ है, है ना। अब एग्जामिनेशन फॉर्म भी आने वाला है। तो चलिए बच्चों अब आज की क्लास को मैं स्टार्ट करता हूँ। आप लोग पढ़ सकते हैं, काफ़ी सारे कमेंट्स हैं, ठीक है। चलिए चलिए स्टूडेंट, पहला क्वेश्चन है, एक बाग मध्य में आयतकार है और दोनों किनारों पर अर्धवृत्त है। बाग की कुल लंबाई 20 मीटर है और चौड़ाई 7 मीटर है, तो बाग का क्षेत्रफल होगा मीटर स्क्वायर में, ठीक है। और ये चार ऑप्शन आपको बच्चों गिवन है। तो चलिए स्टूडेंट, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। बोल क्या रहा है कि एक बाग मध्य में आयतकार है और दोनों किनारों पर अर्धवृत्त है, ठीक है। तो आइए बच्चों एक गार्डन को बना लेते हैं जिसका मध्य भाग आयतकार यानी रेक्टेंगल फॉर्म का कर देते हैं। ये कोई गार्डन है और ये मध्य भाग है, ये जो देख रहे हो ना आयतकार टाइप का, ये मध्य भाग है और इसका दोनों किनारों पर अर्धवृत्त है, यानी इसका ये जो पहला किनारा है ये अर्धवृत्त है और दूसरा किनारा भी बच्चों अर्धवृत्त है, ठीक है। अब इसके बाद बोल रहा है बाग की कुल लंबाई 20 मीटर है, यानी यहाँ से लेकर यहाँ तक जो कुल लंबाई है ना 20 मीटर है। और इसके बाद चौड़ाई जो है बच्चों, ये चौड़ाई जो देख रहे हो ये 7 मीटर है, ठीक है। तो आपको बाग का क्षेत्रफल निकालना है मीटर स्क्वायर में, ठीक है। कैसे निकलेगा, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। तो देखिए बच्चों, सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं कि बाग के वृत्ताकार भाग का कुल क्षेत्रफल है, पहले उसको निकाल लेते हैं। यानी ये जो बाग का वृत्ताकार भाग देख रहे हो आप लोग, ये एक ये हो गया, एक ये हो गया, इसका कुल क्षेत्रफल निकाल लेते हैं। फिर उसके बाद बाग के आयतकार वाले भाग का कुल क्षेत्रफल निकाल लेंगे, दोनों को ऐड कर देंगे, आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो देखिए स्टेप बाय स्टेप मैं चलूंगा। तो यहाँ से आपको लिखना है, क्या लिखना है बच्चों, बाग के वृत्ताकार, बाग के वृत्ताकार भाग का कुल क्षेत्रफल। यानी अभी हम लोग केवल और केवल वृत्ताकार वाले भाग का कुल क्षेत्रफल निकालेंगे। तो आप ही बताओ, तो ये जो देख रहे हो ये तो अर्धवृत्त है, अर्धवृत्त है कि नहीं है? तो अर्धवृत्त का क्षेत्रफल कितना होता है बच्चों, आप बोलिएगा ना sir pi r square upon में टू होता है, है ना। तो इसका, इसका तो हो गया पाई आर स्क्वायर अपॉन में टू। अब ये भी तो है ना, क्योंकि देखिए बाकी वृत्ताकार भाग का कुल क्षेत्रफल यानी इसका भी और इसका भी दोनों का निकालना होगा। अब इसका भी, ये भी अर्धवृत्त टाइप का है, तो इसका भी आ, कुल क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, अर्धवृत्त का क्षेत्रफल कितना होता है, पाई आर स्क्वायर अपॉन में टू हो जाएगा। तो इसको भी प्लस कर दो, इसको और इस दोनों को प्लस कर दो तो कितना आ जाएगा, एलसीएम लीजिए तो टू आ जाएगा। और फिर pi r square plus pi r square कितना हो जाएगा, टू पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। टू से टू कैंसिल कर दीजिए तो ये क्या आ गया बच्चों, पाई आर स्क्वायर आ गया आपका, ठीक है। अब आपको आर निकालना होगा, ठीक है, तभी आप लोग जो है बाग के वृत्ताकार वाले भाग का कुल क्षेत्रफल निकाल पाएंगे। देखिए आपको ये मिल चुका है पाई आर स्क्वायर, लेकिन अभी भी आपको निकालना है ना। देखिए पाई का वैल्यू तो बाईस बटा सात होता है, आर पता चलेगा तब ना आपको पता चलेगा कि भाई बाग के वृत्ताकार भाग का कुल क्षेत्रफल कितना है, तो आर कितना होगा। तो एक चीज बताइए बच्चों, ये जो है ये पूरा सात मीटर है, यानी देखिए इसको और इसको ऐड कर देंगे तो ये एक सर्किल का रूप ले लेगा, लेगा ना, और यही चीज जो है दिया हुआ है सात मीटर। तो आप लोग समझ सकते हो कि एक सर्किल का जो डायमीटर है वो सात मीटर दे रखा है, तो रेडियस कितना हो जाएगा बताइए, रेडियस कितना हो जाएगा, इसका आधा होता है ना, तो कितना हो जाएगा, थ्री पॉइंट फाइव हो जाएगा। तो अब निकाल लीजिए बाग के वृत्ताकार भाग का कुल क्षेत्रफल, यानी पाई आर स्क्वायर, ठीक है। अब पाई की जगह आप लोग बाईस बटा सात रख दीजिए और गुने में आर कितना है थ्री पॉइंट फाइव गुने में थ्री पॉइंट फाइव, इतने को सॉल्व कीजिए तो बच्चों कितना आ रहा है जल्दी से, हाँ जी इतने को सॉल्व कीजिएगा बच्चों ये आ जाएगा अड़तीस दशमलव पाँच मीटर स्क्वायर, ठीक है, इतना आ जाएगा। तो ये निकला बाग के वृत्ताकार भाग का कुल क्षेत्रफल। अब आयत का भी क्षेत्रफल निकालेंगे ना, तब जो दोनों को ऐड कर देंगे तब निकल जाएगा, ठीक है। तो अब यहां से लिखना है बच्चों, क्या लिखना है, बाग के आयतकार भाग का कुल क्षेत्रफल, बाग के आयतकार भाग का कुल क्षेत्रफल, ठीक है। तो बच्चों एक चीज बताइए मुझे, यहां से लंबाई क्या होगी, क्योंकि देखिए आयत का लंबाई, आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई गुणे चौड़ाई। आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई गुणे चौड़ाई होता है ना। तो लंबाई पता चलेगा, चौड़ाई तो गिवन है सात मीटर, लेकिन लंबाई आप लोग नहीं कह सकते हो कि सर बीस मीटर है। क्यों? क्योंकि बच्चों ये पूरा इसमें सर्किल वाला भी तो चीज आ जाता है ना। यहाँ पे देखिए बोला है बाग की कुल लंबाई, ऐसा नहीं बोला है कि आयतकार वाले भाग की लंबाई, यहाँ पे सर्किल भी आ जा रहा है, है ना, ये सेमी सर्किल है, अर्धवृत्त है, ये भी आ जा रहा है। तो आप बताइए लंबाई कितना हो जाएगा इसका। तो देखिए करना कुछ नहीं है आपको, ये जो दिया हुआ है बीस मीटर इसको लिख दीजिएगा। और देखिए एक बार जो है यहाँ पे साढ़े तीन आ गया है और यहाँ पर भी साढ़े तीन आ गया है, यानी माइनस में क्या करना है, साढ़े तीन माइनस साढ़े तीन कर देना है, तब आपको यहाँ से यहाँ तक का जो है लंबाई मिल जाएगा। आ रही है बात समझ में? यानी देखिए ये क्या है, ये तो क्या हो जाएगा, रेडियस हो जाएगा ना, यानी ये तीन, तीन दशमलव पाँच हो जाएगा, ये भी रेडियस हो जाएगा तीन दशमलव पाँच। तो ये तो नहीं चाहिए ना आपको, केवल यहाँ से लेकर देखिए यहाँ से लेकर यही चीज़ तो चाहिए ना, क्योंकि आयत की लंबाई पूछा है, संपूर्ण का नहीं ना पूछ रहा है। तो यहाँ से आयत की लंबाई कितना हो जाएगी, तो बीस में से आपको एक बारी साढ़े तीन को, इस एक बारी साढ़े तीन को घटा देना है, तो ये कितना आ जाएगा लंबाई, यानी बीस माइनस साढ़े तीन माइनस साढ़े तीन कितना हो जाएगा ये बच्चों, जल्दी से बता दीजिए। हाँ जी तेरह मीटर हो गया, ठीक है। और चौड़ाई कितना दे रखा है आपको बता दीजिए, चौड़ाई कितना दे रखा है, देखिए चौड़ाई तो है सात मीटर, इसमें कोई छेड़खानी नहीं करनी है, सात मीटर दे रखा है। तो यहाँ से एल गुने बी हम लोग बोल सकते हैं लंबाई गुने चौड़ाई कितना हो जाएगा ये, यानी तेरह गुने सात कितना हो जाएगा, इक्यानवे मीटर स्क्वायर हो गया। तो देखिए अब ध्यान से समझिए, बाग के वृत्ताकार भाग का कुल क्षेत्रफल कितना निकला, अड़तीस दशमलव पाँच, है ना, और भाग के आयतकार भाग का कुल क्षेत्रफल कितना निकला, इक्यानवे मीटर पर सेकंड स्क्वायर। दोनों को जोड़ दीजिए, आंसर हाजिर, यानी इक्यानवे इक्यानवे प्लस में अड़तीस दशमलव पाँच, दोनों को जोड़ दीजिए बच्चों, ये आ जाएगा एक सौ उनतीस दशमलव पाँच मीटर स्क्वायर। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, तो जल्दी से बता दीजिए आप लोग को क्लियर हुआ ये क्वेश्चन, जल्दी से सभी स्टूडेंट बताएंगे। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था स्टूडेंट। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए स्टूडेंट अगला क्वेश्चन है, दो मीटर बराबर है 200 मिलीमीटर के, 20 सेंटीमीटर के, 20 डेसीमीटर के या 2000 डेकामीटर के। जल्दी से जवाब दीजिएगा। दो मीटर दिए गए ऑप्शन में किसके बराबर होगा? तो वेरी गुड, यदि आप लोग जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर सी, देन आप लोगों का आंसर सही है। ठीक है, तो बच्चों याद रखिएगा कि एक मीटर जो है, एक मीटर ये बराबर हो जाता है दस डेसीमीटर के। ठीक है, एक मीटर जो है ये दस डेसीमीटर के बराबर होता है। तो यहाँ पर आपसे दो मीटर पूछा है, है ना, तो दो मीटर कितना डेसीमीटर के बराबर हो जाएगा, तो बीस डेसीमीटर के बराबर हो जाएगा। आ रही है बात समझ में? और कभी-कभी देखिए आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि एक मीटर कितना सेंटीमीटर के बराबर होता है, तो ये तो हर एक स्टूडेंट को मालूम होगा कि एक मीटर जो है ये सौ सेंटीमीटर के बराबर होता है। ठीक है, तो ये सब बच्चों कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको याद रखना है, ऐसे क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं। ठीक है, हाँ जी। अब देखिए 2020 में एक क्वेश्चन और पूछा गया था आपके मैथ्स में, ये वाला क्वेश्चन था कि एक इंच, एक इंच जो है बच्चों ये कितने सेंटीमीटर के बराबर होता है। तो इसका आंसर जल्दी से दीजिए वीडियो के कमेंट सेक्शन में। एक इंच जो है ये कितने सेंटीमीटर के बराबर होता है, जल्दी से बताइए। हाँ जी, जल्दी से बताइए, एक इंच कितने सेंटीमीटर के बराबर होता है। तो बच्चों ये होता है 2.54 सेंटीमीटर के बराबर होता है। याद रखना ये पूछा जा चुका है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए स्टूडेंट अगला क्वेश्चन है, अगर दो एक वाई पाँच नौ का एक गुणज है तो वाई का मान बताइए। यानी ये सब जितनी भी संख्याएं देख रहे हो दो एक वाई पाँच, ये क्या है, नौ का एक गुणज है, तो आपको वाई का मान जो है बता देना है। तो बच्चों नौ का गुणज का नियम क्या होता है, यानी नौ का विभाज्य का नियम क्या होता है, ये आपको मालूम होना चाहिए नौ का विभाज्य का नियम क्या होता है। तो देखिए ये जितनी भी संख्याएं हैं ना, दो एक वाई पाँच, इस सबको आपस में मल्टीप्लाई कर दीजिए, यानी दो प्लस एक प्लस वाई प्लस पाँच, और इन सबको भाग दे दीजिए नौ से। यही होता है नौ का विभाज्य नियम, यानी जितनी भी संख्याएं दी गई हों सबको आपस में जोड़ दीजिए और नौ से भाग दे दीजिए। और यहाँ पे बराबर वन बाई वन भी कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो देखिए, तो दो में एक को जोड़िएगा तीन, और तीन और पाँच आठ है ना, तो आठ प्लस वाई है ना, और अपॉन में नौ और बराबर में वन, ठीक है। तो यहाँ से कितना आ जाएगा, आठ प्लस वाई बराबर में नौ, तो वाई बराबर में कितना आ जाएगा बच्चों, नौ में से आठ को घटा दीजिएगा, नौ में से आठ को घटा दीजिएगा तो एक ही आएगा। तो ऑप्शन नंबर बी जो है आपके क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बच्चों बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए स्टूडेंट अगला प्रश्न है एक बटा तीन और इस पूरे का पावर माइनस टू और फिर माइनस में एक बटा दो और इस पूरे का पावर माइनस तीन, और ये बिग ब्रैकेट लगा दिया गया है, और यहाँ से डिवाइड फिर एक बटा चार और इस पूरे का पावर माइनस टू। कैसे सॉल्व कीजिएगा, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, तो आइए ध्यान दीजिएगा। मुझे एक चीज़ बताइए बच्चों, यहाँ पे एक बटा तीन और इस पूरे का पावर माइनस टू है, इतने को सॉल्व करेंगे क्या रिजल्ट मिलेगा बच्चों? आपको डायरेक्ट याद रखना है, अगर कोई भी क्वेश्चन ऐसा हो, यानी वन बटा थ्री और इस पूरे का पावर माइनस टू दे दिया है, तो यहाँ पे जो इतने को सॉल्व करेंगे ना, कुछ करना नहीं है, यहाँ पे तीन का स्क्वायर कर दीजिएगा केवल, तो कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा। इसी तरह मान लीजिए मैं अगर आपको दे देता हूँ वन अपॉन सिक्स और इस पूरे का पावर माइनस टू, क्या बोलिएगा, क्या बोलिएगा, इतने को सॉल्व कीजिएगा क्या आएगा बताइए। तो करना कुछ नहीं है, छः का जो स्क्वायर है वही कर दीजिएगा, छः का स्क्वायर कर दीजिएगा छत्तीस हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह से मैं वन बाई सेवन का वन बाई सेवन और इस पूरे का पावर जो है माइनस टू दे देता हूँ, तो क्या कीजिएगा, सात का स्क्वायर कर दीजिएगा उनचास, ठीक है। आप लोग सॉल्व भी कर सकते हो। देखो अब मैं इसको सॉल्व करके बता देता हूँ कि मैंने जब इसको सॉल्व करूँगा तो कितना आएगा, ठीक है। यानी यहाँ पर मैं वन बाई थ्री इस पूरे का पावर माइनस टू को मैं लिख दिया हूँ ना नाइन। अब आइए मैं इसको सॉल्व करता हूँ, आप लोग देखिएगा, ठीक है। तो देखिए इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ, ध्यान से समझना है, ठीक है स्टूडेंट, एक मिनट। इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ वन अपॉन और इसको वन अपॉन में थ्री और इस पूरे का पावर टू लिख सकता हूँ, क्योंकि देखिए ये चीज़ जो है, ये चीज़ को अगर बट्टा में ले जाइएगा इस पूरे को, तो इसका जो पावर है वो प्लस में हो जाता है, इतना तो मालूम है आप लोगों को, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ से वन अपॉन में, अब वन का स्क्वायर कीजिएगा वन ही होगा, और फिर अपॉन में तीन का स्क्वायर कीजिएगा नौ हो जाएगा। तो अब एक में भाग दीजिएगा एक बट्टा नौ से, तो आंसर क्या आएगा, नौ ही आएगा। आया समझ में, समझ गए ना। तो देखिए यहाँ पर तीन है तो मैं डायरेक्ट तीन का स्क्वायर कर दूंगा, नौ आ जाएगा, और बीच में माइनस का चिन्ह है, माइनस लगा लीजिए। इसी तरह अब यहाँ पर देखिए दो है, लेकिन यहाँ पे स्क्वायर नहीं ना करना है, क्योंकि देखिए इस पूरे का पावर क्या है, माइनस क्यूब है, माइनस तीन है, दिख रहा है ना, इस पूरे का पावर माइनस तीन है, तो यहाँ पे क्या कीजिएगा, दो का क्यूब कीजिएगा, दो का पावर तीन, यानी दो का पावर तीन कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा, ठीक है। और फिर अब भागा का चिन्ह है तो भाग डिवाइड लगा लीजिए। अब यहाँ पर फिर देखिए एक बट्टा चार और इस पूरे का पावर माइनस टू है, तो क्या करेंगे, सीधे चार का स्क्वायर कर देंगे सोलह। तो अब आप ही बताइए नौ में से आठ जाएगा एक और अपॉन में सोलह, यानी एक बटा सोलह आपके इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। आ रहा है समझ में स्टूडेंट? जल्दी से एक बार वीडियो के कमेंट सेक्शन में बता दीजिए आप लोग समझ पा रहे हो। चलिए बहुत अच्छी बात है, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए स्टूडेंट अगला प्रश्न है, यह संक्रिया साहचर्य नहीं है। ऑप्शन है पूर्ण संख्याओं का योग, पूर्णांकों का गुणन या पूर्णांकों का भाग या परिमेय संख्याओं का गुणन। यानी कौन सा संक्रिया साहचर्य का नियम नहीं है इन चारों में से? तो वेरी गुड, यदि आप लोग आंसर दे रहे हैं ऑप्शन नंबर सी पूर्णांकों का भाग। जी हाँ, ये जो है ये संक्रिया साहचर्य का नियम नहीं है, बाकी ये पूर्ण संख्याओं का ये, ये है आपका पूर्णांकों का गुणन, ये भी है पूर्णांकों का भाग, ये नहीं है संक्रिया साहचर्य का नियम, ठीक है। और बाकी ये जो ऑप्शन नंबर डी है ये भी है। तो बच्चों यहाँ पे पूछा था कौन संक्रिया साहचर्य का नियम नहीं है, तो ऑप्शन नंबर सी, इसको डायरेक्ट याद कर लीजिएगा। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं पूर्णांक किसे कहते हैं, पूर्णांक क्या होता है, तो सभी धनात्मक एवं ऋणात्मक संख्याओं को पूर्णांक कहते हैं। जैसे मान लीजिए माइनस वन हो गया, माइनस टू हो गया, जीरो हो गया, वन हो गया, टू हो गया, ये सब क्या है, सभी पूर्णांक संख्या है, ठीक है। ठीक है, तो इसको डायरेक्ट याद कर लीजिएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो चलिए स्टूडेंट अगला प्रश्न है, देखिए एक छोटा सा कैलकुलेशन दे दिया गया है, इसको सॉल्व करना है। तो देखिए इस कैलकुलेशन को सॉल्व करने से पहले आप लोगों ने पढ़ा होगा बोडमास का नियम, पढ़े हो बोडमास, देख लीजिए।
देखिए कहने का ये मतलब है, देखिए बोडमास का फुल फॉर्म क्या होता है, बी से ब्रैकेट, ओ से ऑर्डर, डी से डिवीजन, एम से मल्टीप्लिकेशन, ए से एडिशन और एस से सब्सट्रैक्शन। यानी पहले ब्रैकेट वाले को सॉल्व करते हैं, उसके बाद जो ऑर्डर आता है का के की उसको सॉल्व करते हैं, फिर उसके बाद डिवीज़न को करते हैं यानी भाग को देखते हैं। अगर ऐसे क्वेश्चन में भाग की क्रिया आती है उसको सॉल्व करेंगे पहले, या फिर उसके बाद मल्टीप्लिकेशन की अगर क्रिया आती है उसको सॉल्व करेंगे, उसके बाद एडिशन यानी जोड़ दिया होगा उसको करेंगे, और लास्ट में जो है सब्सट्रैक्शन को मतलब सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर तो बच्चों मल्टीप्लिकेशन तो है, डिवीज़न तो है नहीं है ना, केवल मल्टीप्लिकेशन है और उसके बाद सब्सट्रैक्शन है, यानी दो ही साइन दिया हुआ है। तो सबसे पहले हम लोग मल्टीप्लिकेशन वाले को सॉल्व करेंगे क्योंकि मल्टीप्लिकेशन पहले आता है, है ना। तो आइए इस क्वेश्चन को मैं लिखता हूँ, दो बटा पाँच गुने में माइनस तीन बटा सात माइनस एक बटा चौदह माइनस तीन बटा सात गुने में तीन बटा पाँच। तो पहले गुना वाले को सॉल्व कीजिए, यानी देखिए दो गुने माइनस तीन कितना हो जाएगा, माइनस छः और पाँच सत्ते पैंतीस, तो माइनस छः बटा में पैंतीस हो जाएगा। अब यहाँ से माइनस वन बटा फोर्टीन, इसको ऐसे ही रहने दीजिए, क्यों? क्योंकि इसको अभी सॉल्व नहीं करेंगे क्योंकि ये घटाव में है, है ना। अब इसके बाद देखिए फिर से ये चीज़ गुना में आ गया है, तो अब इसको कर लीजिए, तो माइनस तीन गुने तीन कितना होता है, माइनस नौ हो जाएगा और बटा में सात पच्चे पैंतीस, तो ये आ गया और ये बराबर है बच्चों एक्स के, याद रखिएगा। तो इतने को सॉल्व कीजिए ना, तो देखिए पैंतीस, चौदह और पैंतीस, इन तीनों का एलसीएम लीजिए तो बच्चों कितना आ जाएगा, तो देखिए सत्तर आ जाएगा, एलसीएम लीजिएगा सत्तर आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ से ही क्या हो जाएगा, ये पैंतीस दूनी सत्तर यानी और दो में माइनस छः से गुना कीजिएगा माइनस बारह, तो माइनस बारह आ जाएगा और इधर चौदह पच्चीस सत्तर यानी यहाँ पे माइनस पाँच आ जाएगा और फिर माइनस यहाँ पे अट्ठारह आ जाएगा और बराबर में एक्स हो जाएगा। ठीक है, तो अब इन तीनों को सॉल्व कीजिए, यानी माइनस बारह और माइनस पाँच तो माइनस सत्रह हो गया, माइनस सत्रह और माइनस अट्ठारह कितना हो जाएगा, माइनस पैंतीस, तो माइनस पैंतीस बटा सत्तर और बराबर में एक्स, तो इसको काटिएगा पैंतीस दूनी सत्तर होता है ना, तो वन बाई टू यानी माइनस वन बाई टू जो है एक्स बराबर मिला, यानी एक्स बराबर क्या मिला, माइनस वन बाई टू आपके इस क्वेश्चन का आंसर होगा, यानी ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए स्टूडेंट अगला क्वेश्चन है 121 और 400 के मध्य कितनी पूर्ण वर्ग संख्याएं हैं ये आपको बताना है। यानी 121 और 400 के बीच कितनी होल स्क्वायर वाली संख्या आएंगी वो आपको बताना है। ठीक है, तो देखिए बच्चों यहाँ पे ध्यान देखिए, ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे 121 और 400 के बीच की बात की गई है। तो आप लोग ये बताइए 121 जो है ये किस संख्या का स्क्वायर होता है, किस संख्या का ये स्क्वायर है, किस संख्या का पूर्ण वर्ग है ये? तो आप लोग बोलिएगा ना ग्यारह का, ऑफ कोर्स ग्यारह का है, ठीक है। इसी तरह चार सौ, ये किस संख्या का वर्ग है, ये किस संख्या का स्क्वायर है बच्चों? तो ये बीस का स्क्वायर है, है ना। तो बस अब आप यही बताइए कि इनके बीच कितनी संख्याएं आएंगी, है ना। एक सौ इक्कीस और चार सौ के मध्य कितनी पूर्ण वर्ग संख्या है? तो देखिए एक संख्या हो जाएगी बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस और बीस तो है ही, ठीक है। मतलब ग्यारह से लेकर बीस तक के बीच में आपको बताना है कितनी पूर्ण वर्ग संख्याएं हैं, ठीक है। तो देखिए बारह का स्क्वायर क्या होता है बच्चों, मालूम है कितना होता है, एक सौ चौवालीस होता है, है ना। इसी तरह तेरह का क्या होता है, एक सौ उनहत्तर होता है, सबका आप जानते होंगे। तो यहाँ पे संख्या का पूछा है कितनी संख्याएं होंगी, है ना, कितनी पूर्ण वर्ग संख्याएं होंगी। तो देखिए तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, यानी आठ संख्याएं हैं। तो ऑप्शन नंबर ए जो है आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए स्टूडेंट अगला क्वेश्चन है उनतालीस जीरो छः पच्चीस, उनतालीस जीरो छः पच्चीस के वर्गमूल में कितने अंक हैं? छः, पाँच, चार, तीन। तो देखिए सबसे पहले तो आपको ये बताना होगा स्टूडेंट कि ये जो तीन लाख नब्बे हज़ार छः सौ पच्चीस जो संख्या दी गई है ये किस संख्या का वर्गमूल है, ये किस संख्या का वर्गमूल है, यानी पहले आपको इसका वर्गमूल निकालना होगा। तो कैसे निकालेंगे, देखिए एक बहुत ही अच्छी ट्रिक बताऊंगा, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ इकाई अंक क्या है, पाँच है। इकाई अंक क्या है, पाँच है ना, तो यहाँ पे पाँच लिख लीजिएगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि देखिए पाँच बच्चों बनता कब है, पाँच कब बनता है, जब पाँच में पाँच से गुना किया जाता है या पाँच का स्क्वायर कीजिएगा तब जाके ये पाँच बना होगा। समझ में आ रहा है? तो यहाँ पे पाँच लिख देना है। क्यों? क्योंकि मुझे पता है कि मैं अगर पाँच में पाँच से गुना करूँगा तो ये पाँच बन जाएगा, या फिर पाँच का स्क्वायर करता हूँ तो लास्ट का इकाई अंक पाँच रहेगा ही रहेगा, ठीक है। आई बात समझ में? अब क्या करना है, अब एक अंक छोड़ देना है, ये छोड़ देना है, ठीक है। अब क्या करना है, एक अंक छोड़ देना है, यानी इकाई के बाद एक अंक को छोड़ दीजिए। तो अब बचा क्या, उनतालीस सौ छः, उनतालीस सौ छः बचा ना। अब यहाँ ऐसी संख्या रखो जिसका स्क्वायर उनतालीस सौ छः आए या उनतालीस सौ छः से कम आए, यानी उनतालीस सौ छः आए, कोई ऐसी संख्या रखना है जिसका स्क्वायर उनतालीस सौ छः आए या उनतालीस सौ छः से कम आए। तो देखिए तो यहाँ पे मैं तीन संख्या लिखता हूँ, मान लीजिए साठ, इकसठ, बासठ, ठीक है। तीन संख्या मैं लिखा। साठ का स्क्वायर कितना होगा, आप लोग बोलेगा ना सर छत्तीस सौ हो जाएगा, ठीक है। इकसठ का स्क्वायर कितना हो जाएगा बच्चों, तो ये होता है सैंतीस सौ इकतीस हो जाएगा। और बासठ का स्क्वायर कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका, हाँ कितना हो जाएगा बच्चों बताइए जल्दी से।
बताइए बासठ का स्क्वायर कितना होता है? तो जल्दी बासठ में बासठ से गुना कर लीजिए तो ये बच्चों आएगा अड़तीस सौ चौवालीस, ठीक है। और फिर देखिए यहाँ पर तिरसठ का स्क्वायर कीजिएगा तो ये आ जाएगा उनतालीस सौ उनहत्तर। देखिए इतना लिखने का कोई ज़रूरत नहीं है, मैं आपको क्या बताना चाहता हूँ ये देखिए। मैंने क्या कहा था, यहाँ पे कोई ऐसी संख्या रखिए जो उनतालीस सौ छः आए। यहाँ पे कोई ऐसी संख्या रखना है जिसका स्क्वायर उनतालीस सौ छः हो या फिर उनतालीस सौ छः से कम हो। तो यहाँ उनतालीस सौ छः से कम कौन सी संख्या हो जाएगी? देखिए तो ये तो ज़्यादा हो गया, ये तो उनतालीस सौ उनहत्तर हो गया, इसके पहले आइए बासठ, तो देखिए यहाँ पर ये अड़तीस सौ चौवालीस आ गया, यानी यही संख्या है, है ना, जो हाँ जो उनतालीस सौ छः से कम है। उनतालीस सौ छः तो नहीं आएगा, किसी भी संख्या का स्क्वायर कीजिएगा तो उनतालीस सौ छः नहीं आएगा, नहीं आएगा ना। लेकिन उनतालीस सौ छः से कम जो संख्या आ रही है वो आ रही है अड़तीस सौ चौवालीस। तो ये अड़तीस सौ चौवालीस किसका जो है, किस संख्या का स्क्वायर रूट है, तो ये बासठ का है, तो यहाँ पे बस बासठ कर देना है, बस छः सौ पच्चीस। तो अब इसका वर्गमूल निकालिएगा ना, उनतालीस जीरो छः पच्चीस का, तो इतना ही आएगा, छः सौ पच्चीस आएगा। तो पूछा है कि इसके वर्गमूल में कितने अंक हैं, कितने अंक हैं, एक दो तीन, यानी ऑप्शन नंबर डी जो है आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। देखिए मुझे बनाना पड़ा इसीलिए मुझे दो से तीन मिनट लग गया। अगर आप लोग प्रैक्टिस अच्छे से कर लिए होंगे तो ये मात्र जो है तीस से चालीस सेकेंड का सवाल है, ठीक है, बहुत इजी वे में बन जाएगा। चलिए स्टूडेंट अगला प्रश्न है, एक पाइथागोरस त्रिक के दो बाकी सदस्य जिनमें एक सदस्य 18 है। तो देखिए बच्चों यहाँ पे क्वेश्चन ये कहा जा रहा है पाइथागोरस त्रिक के तीन सदस्य होते हैं। याद रखिए पाइथागोरस त्रिक के तीन सदस्य होते हैं जिसमें से एक सदस्य का मान 18 दे रखा है, तो बाकी का दो सदस्य का वैल्यू कितना होगा। तो आइए देख लेते हैं पाइथागोरस त्रिक के तीन सदस्य कौन कौन से हैं, है ना। पाइथागोरस त्रिक के तीन सदस्य कौन कौन से हैं, पाइथागोरस त्रिक के सदस्य, ठीक है। तो बच्चों जो पहला सदस्य होता है उसका फॉर्मूला होता है टू एम, ये पहला सदस्य है। और दूसरा सदस्य जो है ये होता है एम स्क्वायर माइनस वन, ठीक है। और जो तीसरा सदस्य होता है ये होता है एम स्क्वायर प्लस वन, ये तीसरा सदस्य है, ठीक है। यानी पहला सदस्य टू एम हो गया, दूसरा सदस्य सदस्य एम स्क्वायर माइनस वन हो गया, तीसरा सदस्य एम स्क्वायर प्लस वन हो गया। तो इसमें से बोल रहा है कि जो पहला सदस्य है ना उसका वैल्यू 18 है, यानी टू एम, टू एम बराबर एटीन दे दिया है, तो एम बराबर कितना आ जाएगा, एटीन अपॉन टू यानी नाइन। तो आप बताइए m का वैल्यू नाइन पता चल गया, तो आप लोग दूसरा और तीसरा यानी बाकी के दो सदस्य का मान भी निकाल सकते हो। तो अब आप ही बताइए दूसरा सदस्य कितना हो जाएगा, तो m का स्क्वायर यानी नाइन का स्क्वायर कर दीजिएगा और माइनस वन, तो नाइन का स्क्वायर कितना होता है? इक्यासी इक्यासी में से एक गया अस्सी, यानी दूसरा सदस्य का वैल्यू कितना आया? अस्सी आया। इसी तरह तीसरा सदस्य का भी वैल्यू निकाल लीजिए। तो ये क्या है? एम स्क्वायर प्लस वन है। एम कितना है? नौ है। नौ का स्क्वायर कीजिएगा इक्यासी, इक्यासी में एक को जोड़ दीजिएगा तो कितना हो जाएगा? देखिए नौ का स्क्वायर इक्यासी, इक्यासी में एक जोड़िएगा तो बयासी, तो कितना आ गया? तीसरा सदस्य बयासी आ गया। तो बाकी के दो सदस्य कितने होंगे? अस्सी और बयासी। बाकी के जो दो सदस्य होंगे वो अस्सी और बयासी होंगे, यानी ऑप्शन नंबर ए जो है आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए स्टूडेंट बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए स्टूडेंट बहुत ही सिंपल प्रश्न है। तो सबसे पहले क्या करना है, ये जो घनाभ की भुजाएं आपको दी गई है इसको लिख लीजिए, ठीक है। तो घनाभ की भुजाएं बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप चलेंगे हम लोग, ठीक है। घनाभ की भुजाएं कितनी दे रखी है ये? पाँच सेंटीमीटर गुने में दो सेंटीमीटर फिर गुने में पाँच सेंटीमीटर ये दे रखा है। यानी हमको यहाँ से ये पता चल गया कि ये लेंथ है, ये ब्रेथ है, ये हाइट है, ठीक है, ये चीज़ गिवन है। तो अब यहाँ से आप लोग ये बताइए, घनाभ की भुजाएं आपको मालूम है तो घनाभ का आयतन निकाल सकते हैं बच्चों, ऑफ कोर्स निकाल सकते हैं घनाभ का आयतन। तो ये घनाभ का आयतन क्या होता है, वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड क्या होता है, तो ये होता है बच्चों एल गुने बी गुने एच होता है, ठीक है। हाँ, एल गुने बी गुने एच होता है। तो एल कितना है बच्चों मालूम है आपको, पाँच है, पाँच सेंटीमीटर गुने में बी कितना है दो सेंटीमीटर, फिर गुने में एच कितना है पाँच सेंटीमीटर है। तो यहाँ से आयतन कितना आ जाएगा, पाँच दो, पाँच दूनी दस होता है, है ना, पाँच दूनी दस और दस पचे पचास, तो पचास सेंटीमीटर क्यूब जो है आपके घनाभ का आयतन आ चुका। घनाभ का आयतन कितना आया बच्चों, इतना तो कर ही लिए होंगे आप लोग, है ना, इतना कंप्लीट है, यानी पचास सेंटीमीटर क्यूब जो है ये आ गया घनाभ का आयतन। अब देखिए, अब बोल क्या रहा है क्वेश्चन में भाई, इस घनाभ से देख पा रहे हो, इस घनाभ से हमें घन बनाना है, राइट। अब इस घनाभ से हमको घन बनाना है तो मिनिमम कितनी लेंथ तक का बन सकता है ये हमको फाइंड आउट करना है। यानी ये लघु घन जो है ये कितना सेंटीमीटर तक का बन सकता है, यानी मिनिमम कितनी लेंथ तक का बन सकता है, ये हमको निकालना पड़ेगा। तो ये कैसे होगा, देखिए यहाँ पे, यहाँ पे ये जो दिख रहा है आपको, इसकी जो भुजाएं हैं पाँच दो और फिर पाँच दिख रहा है ना, पाँच दो और पाँच, इन तीनों का एलसीएम ले लीजिए तो कितना आ जाएगा, दस आ जाएगा। बस दस आ गया ना, तो लघु घन की लंबाई क्या हो जाएगी, यही दस सेंटीमीटर हो जाएगी। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ लघु घन की लंबाई कितनी हो गई बच्चों, तो आप लोग बोलिएगा कि ये दस सेंटीमीटर हो गई, ठीक है, दस सेंटीमीटर हो गई।
तो अब यहाँ से आपको लघु घन की लंबाई निकल गई, ठीक है। तो अब यहाँ से आप लोग घन का आयतन भी निकाल सकते हो, है ना। तो आप ही बताइए घन का आयतन कितना हो जाएगा। तो बच्चों ये कितना होता है, भुजा क्यूब होता है, है ना, यानी ए का पावर क्यूब बोल सकते हो। तो ए क्या है यहाँ पे, यही दस सेंटीमीटर है ना, तो यहाँ पे दस का क्यूब कर दीजिएगा तो ये कितना आ जाएगा, ये आपका एक हज़ार, हाँ एक हज़ार सेंटीमीटर क्यूब आ जाएगा, ठीक है। एक हज़ार सेंटीमीटर क्यूब आ गया आपका घन का आयतन, ठीक है बच्चों। अब देखिए क्वेश्चन जो है बन चुका है, क्वेश्चन बन चुका है। अब यहाँ पे पूछा गया है लघु घन बनाने के लिए ऐसे कितने घनाभों की आवश्यकता है, यानी नंबर ऑफ क्यूबॉइड्स, यानी घनाभों की संख्या निकालनी है आपको, घनाभों की संख्या निकालनी है, ठीक है। तो ये घनाभों की संख्या ये बराबर हो जाता है घन का आयतन, ठीक है, और बटा में घनाभ का आयतन। बना दीजिए, सॉल्व कर दीजिए। अब तो सब चीज़ समझ ही गए होंगे आप लोग। घन का आयतन बटा में घनाभ का आयतन, तो घन का आयतन कितना आया बच्चों, एक हज़ार आया है, एक हज़ार सेंटीमीटर क्यूब आया है ना। और अपॉन में घनाभ का आयतन कितना है, ये पचास सेंटीमीटर क्यूब है। तो देखिए तो एक जीरो से एक जीरो, अब इसको काटिएगा तो ये बीस बार में चला जाएगा। तो यहाँ से कितना आ जाएगा आपका, घनाभों की संख्या कितनी हो जाएगी, बीस हो जाएगी। यानी ऑप्शन नंबर बी जो है आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, है ना। और देखिए दोस्तों काफ़ी बच्चों को ये क्वेश्चन में दिक्कत था, तो मैंने इस क्वेश्चन को बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप बताया है, ठीक है। आप लोग वीडियो को एक बार फिर से देख लीजिएगा अगर जिनको दिक्कत हुआ है समझने में, ठीक है, क्योंकि ये क्वेश्चन आ, मुझे काफ़ी बच्चों के द्वारा सेंड किया गया था कि सर ये क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा है, प्लीज़ इसे बता दीजिए। तो मैंने आज की इस क्लास में आपको बता दिया, ठीक है। चलिए मिलते हैं, हाँ चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अभी और भी क्वेश्चन है, अभी चार क्वेश्चन है, ठीक है बच्चों, चार क्वेश्चन है, thirty seven, thirty eight, thirty nine, forty. चलिए उस सबको भी देख लेते हैं। चलिए स्टूडेंट अगला क्वेश्चन है इक्यानवे हजार एक सौ पच्चीस का घनमूल है, यानी इक्यानवे हजार एक सौ पच्चीस यह किस संख्या का घनमूल है, तिरालीस का, चौंतीस का, पैंतालीस का या चौवन का, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, ये जो भी संख्या दी हुई है इसको लिख लेंगे इक्यानवे हजार एक सौ पच्चीस, ठीक है। अब अगर मैं आपसे पूछूं इकाई अंक क्या है, इसका इकाई अंक क्या है, तो आप लोग यही बोलिएगा ना सर पाँच है इकाई अंक, बोलिएगा ना। इकाई अंक बच्चों क्या है, तो ये पाँच है, ठीक है। अब देखिए इसको हम लोग शॉर्ट ट्रिक से कैसे सॉल्व कर सकते हैं।
तो ये जो चार ऑप्शन दिया हुआ है ना, चार ऑप्शन, तिरालीस, चौंतीस, पैंतालीस, चौवन, इन चारों ऑप्शन का इकाई अंक को लेकर क्यूब कीजिए। इन चारों ऑप्शंस में, इन चारों ऑप्शंस का क्या कीजिए, इकाई अंक ले लीजिए और उसका क्यूब कीजिए, और जिसके लास्ट में पाँच आएगा वही आपके क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, ठीक है। जैसे कहने का अर्थ है बच्चों, जैसे तिरालीस है, इसका इकाई अंक लीजिए तीन, है ना, तीन है, तो अब तीन का क्यूब कीजिए, कितना आ रहा है, सत्ताईस है। तो ये तो होगा नहीं, क्योंकि मैं क्या बोला था, इकाई अंक पाँच आना चाहिए, इकाई अंक पाँच आना चाहिए, लेकिन यहाँ पे सात आ गया, इसीलिए ये नहीं होगा, है ना। इसी तरह चार का क्यूब कीजिए, चार का क्यूब कीजिएगा तो ये कितना हो जाएगा बच्चों, चौंसठ हो जाएगा। तो आप ही बताइए, इसका भी इकाई अंक चार हो गया तो आंसर नहीं होगा। मैं क्या बोला हूँ, इकाई अंक में पाँच आना चाहिए, वही ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह ये जैसे पैंतालीस है तो इसका ये इकाई अंक क्या है बच्चों, पाँच है, तो पाँच का क्यूब कीजिए, क्या होता है, एक सौ पच्चीस। तो जी हाँ दोस्तों, देखिए इकाई अंक क्या आ गया, पाँच आ गया ना, पाँच आ गया, तो ऑप्शन नंबर सी जो है आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। हाँ जी, ये था शॉर्ट ट्रिक, ओके। हाँ जी, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगर देखिए मान लीजिए आपको पता भी करना है ना कि सही है कि गलत है, तो क्या कीजिए, पैंतालीस गुने पैंतालीस गुने पैंतालीस कीजिए और देखिए इतना ही जो है आपको आएगा। पैंतालीस का क्यूब कीजिएगा तो इतना ही आएगा, देन समझ जाइएगा कि आप लोग का क्वेश्चन का आंसर सही है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए स्टूडेंट, अगला क्वेश्चन है, 125 विद्यार्थियों में से बहत्तर प्रतिशत क्रिकेट खेल रहे हैं, तो कितने क्रिकेट नहीं खेल रहे हैं आपको बताना है, ठीक है। और टोटल विद्यार्थी कितने हैं, 125 विद्यार्थी हैं, ठीक है। तो बच्चों सबसे पहले क्या करेंगे हम लोग, ये मान लेते हैं बच्चों टोटल स्टूडेंट, टोटल स्टूडेंट ये कितने परसेंट हो सकते हैं, मुझे ये बता दीजिए। टोटल स्टूडेंट्स जो है, जहाँ खेल हो रहा है वहाँ टोटल स्टूडेंट कितने होंगे, तो आप लोग बोलिएगा ना सर हंड्रेड परसेंट होंगे। ऑफ कोर्स हंड्रेड परसेंट है, यानी टोटल स्टूडेंट आपके हंड्रेड परसेंट हैं। अब उसमें से जो है ना बहत्तर प्रतिशत क्रिकेट खेल रहे हैं। अब इसी में से, इसी में से बहत्तर प्रतिशत विद्यार्थी जो है ये क्या करते हैं, क्रिकेट खेलते हैं, ठीक है। बहत्तर प्रतिशत विद्यार्थी क्रिकेट खेल रहे हैं। तो अब आप ही बता दीजिए कितने प्रतिशत विद्यार्थी क्रिकेट नहीं खेल रहे होंगे। देखिए टोटल स्टूडेंट सौ प्रतिशत है, जिसमें से बहत्तर प्रतिशत क्रिकेट खेल रहे हैं। तो अब सौ में से बहत्तर को घटा दीजिएगा तो क्या आएगा, अट्ठाईस प्रतिशत। तो अट्ठाईस प्रतिशत विद्यार्थी ऐसे हैं बच्चों जो क्रिकेट नहीं खेल रहे हैं, है ना।
जो क्रिकेट नहीं खेल रहे हैं, ठीक है। अब देखिए, अब यहाँ पर मुझे पता है कि 100 टोटल स्टूडेंट कितने हैं, 100 है। प्रतिशत के फॉर्म में टोटल स्टूडेंट कितने हैं, प्रतिशत के फॉर्म में टोटल स्टूडेंट कितने हैं, तो 100% है। और बराबर में संख्या में, संख्या में देखिए कितने स्टूडेंट है, टोटल 125 है। तो ये 100% बराबर हो जाएगा बच्चों 125 के। कैसे? तो देखिए टोटल स्टूडेंट जो है पूरे वो 100% में है, है ना, और संख्या में कितने हैं, टोटल 125 है। तो भाई यहाँ पे ऑल स्टूडेंट से ऑल स्टूडेंट बराबर हो गया। ऑल स्टूडेंट परसेंटेज में कितने थे, 100% थे, और संख्या में कितने थे, 125 थे। तो यहाँ से 1% का वैल्यू निकाल लीजिए, तो 1% बराबर हो जाएगा 125 बटा सौ, यानी इसको काटिएगा 5 के पार से 5 बार में, या सॉरी इसको 25 के पार से काटिएगा तो ये 5 बार में चला जाएगा, है ना। 25 25 125 होता है, हाँ जी, 25 25 125 होता है, तो इसको 25 के पार से काटिएगा तो ये 5 बार में चला जाएगा और ये 4 बार में चला जाएगा। तो 1% का वैल्यू कितना आ जाएगा बच्चों, पाँच बटा चार आ जाएगा, ठीक है। आपसे पूछा क्या है, आपसे पूछा है कितने क्रिकेट नहीं खेल रहे हैं, कितने स्टूडेंट क्रिकेट नहीं खेल रहे हैं। तो देखिए तो परसेंटेज में, परसेंटेज में कितना परसेंटेज स्टूडेंट क्रिकेट नहीं खेल रहा है, तो 28% है ना, 28% क्रिकेट नहीं खेल रहा है, तो 28 और 1% का वैल्यू कितना निकला है, गुने में पाँच बटा चार, यही ना है, 1% का वैल्यू कितना है, पाँच बटा चार है, तो गुने में पाँच बटा चार कर देंगे। तो यहाँ से इसको काटिए तो सात चौके अट्ठाईस हो जाएगा, हो जाएगा ना, तो सात पच्चे पैंतीस। तो आप ही बताइए कितने क्रिकेट नहीं खेल रहे हैं, तो 35 स्टूडेंट ऐसे हैं जो क्रिकेट नहीं खेल रहे हैं, यानी ऑप्शन नंबर डी जो है आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए स्टूडेंट अगला प्रश्न है, एक दुकानदार ने दो पुस्तकें आठ हजार रुपये प्रत्येक से खरीदे। उसने एक पुस्तक पर चार प्रतिशत हानि और दूसरी पुस्तक पर आठ प्रतिशत लाभ कमाया। सारे सौदे में उसका लाभ प्रतिशत या हानि प्रतिशत थी, क्या थी यही बताना है आपको, ठीक है। तो बच्चों जब भी ऐसा क्वेश्चन आए है ना, तो इसका एक बहुत ही अच्छा ट्रिक है, उस ट्रिक को लिख लीजिए नोट में। नोट में क्या लिखना है आपको, लिखना है यदि दो वस्तुओं का क्रय मूल्य समान हो, यदि दो वस्तुओं का, यदि दो वस्तुओं का कॉस्ट प्राइस जिसको क्रय मूल्य कहते हैं यह सेम हो। देखिए यहाँ पे बोल रहा है ना, एक दुकानदार ने दो पुस्तक खरीदी, देखिए एक ये पहली पुस्तक हो गई, ये सेकंड पुस्तक हो गई। तो पहली पुस्तक भी आठ हजार रुपये में खरीदी और दूसरी पुस्तक भी आठ हजार रुपये में खरीदी। यही चीज बोल रहा है ना, एक दुकानदार ने दो पुस्तकें में से एक दुकानदार ने दो पुस्तकें खरीदी और प्रत्येक पुस्तक का कीमत क्या है बच्चों, आठ हजार है, यानी इसका भी आठ हजार है, इसका भी आठ हजार है, ठीक है। तो नोट में लिखना है यदि दो वस्तुओं का कॉस्ट प्राइस सेम हो, उसके बाद पहली वस्तु, उसके बाद पहली वस्तु पर x प्रतिशत लाभ हो तथा दूसरी वस्तु पर y प्रतिशत की हानि हो, तथा दूसरी वस्तु पर y प्रतिशत की हानि हो, तब आपको क्वेश्चन में कहेगा लाभ प्रतिशत या हानि प्रतिशत निकालने को, तब कैसे निकलेगा? तो लाभ प्रतिशत या हानि प्रतिशत ये कैसे निकलेगा? तो आपको क्या करना है बच्चों, x minus y upon two करना है, उसके बाद आपके क्वेश्चन का आंसर बन जाएगा। ठीक है, तो अब देखिए दो वस्तुओं का क्रय मूल्य सेम होना चाहिए, उसके बाद पहली वस्तु पर x प्रतिशत का लाभ, दूसरी वस्तु पर y प्रतिशत की हानि होनी चाहिए, तब उसके बाद जो है आप लाभ या हानि प्रतिशत निकाल सकते हो x माइनस वाई अपॉन में टू। तो देखिए बना दीजिए, अब अब बन जाएगा कैसे, तो अब ध्यान दीजिए। अब मुझे ये बताइए पहली वस्तु पर x प्रतिशत का लाभ, तो लाभ कितना हुआ यहाँ पे, ये चार प्रतिशत की हानि है और आठ प्रतिशत का लाभ है। तो पहले लाभ वाले को x मान लेंगे, लाभ वाले को x मानना है बच्चों, है ना, क्योंकि देखिए पहली वस्तु पर x प्रतिशत का लाभ हो, यानी लाभ कितना हुआ है, पहले लाभ जो है वो कितना हुआ है आठ प्रतिशत, तो ये x हो जाएगा। ठीक है, और इसके बाद माइनस, और y कितना है, y जो है ये चार प्रतिशत हानि हो जाएगी। ठीक है, तो आठ माइनस चार बटा में दो, तो यहाँ पर देखिए तो आठ में से चार जाएगा तो चार ही बचेगा, तो चार बटा दो यानी दो प्रतिशत आ जा आ गया दो प्रतिशत। अब ये दो प्रतिशत यहाँ पे कुछ नहीं है तो साइन क्या मानते हैं, पॉजिटिव मानते हैं, ये चीज़ हमेशा याद रखना है। तो प्लस दो प्रतिशत, तो प्लस क्या रिप्रेजेंट कर रहा है कि लाभ हुआ है, तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, यानी दो प्रतिशत का लाभ हुआ है। लेकिन एक चीज़ हमेशा याद रखना है, ये जो x लिखिएगा ये मत लिख दीजिएगा, शुरू में देखिएगा चार प्रतिशत हानि, ये मत लिख दीजिएगा, x जो है यहाँ पे लाभ प्रतिशत होगा, तो लाभ प्रतिशत कितना है, आठ प्रतिशत है, है ना। और ये y क्या है बच्चों, ये y हानि प्रतिशत है, तो हानि कितने का हुआ है, ये चार प्रतिशत का हुआ है, तो आठ में से चार को घटाइएगा चार आएगा, तो चार बटा दो यानी ये जो सॉल्व कीजिएगा तो दो आ जाएगा, यानी प्लस में दो, तो प्लस क्या रिप्रेजेंट कर रहा है कि प्रॉफिट हुआ है। यदि माइनस रहता तो वो क्या चीज़ रिप्रेजेंट करता कि भाई लॉस हुआ है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए स्टूडेंट अगला क्वेश्चन है, एक वर्गाकार खेत की एक भुजा 60 मीटर है, एक आयताकार खेत की लंबाई 80 मीटर है और दोनों के परिमाप समान है, तो बड़े खेत का क्षेत्रफल मीटर स्क्वायर में क्या होगा ये आपको बताना है। ठीक है, तो बच्चों कैसे इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, बिल्कुल बेसिक से करेंगे। ठीक है, यानी देखिए पहले बोला है कि एक वर्गाकार खेत की एक भुजा 60 मीटर है, तो यहाँ से मैं मान लेता हूँ भुजा जो दे रखा है वर्गाकार खेत का वो कितना दे रखा है बच्चों, 60 मीटर दे रखा है। ठीक है, जो जो चीज़ गिवन है उसको लिख लेते हैं पहले, फिर उसके बाद बोला है कि एक आयतकार खेत की लंबाई 80 मीटर है, तो यहाँ से मैं लिख लेता हूँ आयतकार खेत की लंबाई है ना, आयतकार खेत की लंबाई आपको दे दिया है दोस्तों कितना, 80 मीटर, ठीक है। अब उसके बाद बोल रहा है दोनों के परिमाप समान है, दोनों के परिमाप समान है, किसका किसका, वर्ग का और आयत का, ठीक है। तो वर्ग जो होता है वो कुछ इस प्रकार का होता है, आपको मालूम है, और जो आयत होता है बच्चों वो इस प्रकार होता है, ठीक है। तो इन दोनों का परिमाप जो है ना वो समान है। तो बच्चों वर्ग का परिमाप क्या होता है, इसका फॉर्मूला क्या होता है, वर्ग का परिमाप का सूत्र क्या होता है बताइए, तो ये होता है फोर ए, ठीक है। और आयत का परिमाप क्या होता है, आयत का परिमाप तो ये भी आपको याद होना चाहिए, क्या होता है, तो ये होता है two into L plus B, है ना। और बोल रहा है कि क्या दोनों के परिमाप समान है, यानी ये वर्ग का परिमाप भी समान है और ये आयत का परिमाप भी, दोनों एक दूसरे के समान है, बिल्कुल इक्वल है, ठीक है। और वर्ग का परिमाप का फॉर्मूला होता है फोर ए, आयत का परिमाप जो होता है ये होता है two into L plus B होता है, ठीक है। तो अब एक चीज बताइए, यहाँ से फोर ए क्या है, ए भुजा है, फोर गुने भुजा, ए को हम लोग भुजा कहते हैं। तो वर्ग का भुजा कितना है देखो तो साठ मीटर था, तो यहाँ पे गुने साठ कर देंगे, और बराबर में टू, और एल कितना दिया हुआ है, आयतकार खेत की लंबाई कितना है, अस्सी मीटर है, तो अस्सी कर देंगे और प्लस में बी। तो देखिए तो ये दो सौ चौ, दो सौ चालीस हो जाएगा, साठ में चार से गुना कीजिएगा तो ये दो सौ चालीस हो जाएगा, और बराबर में ये अस्सी दूनी कितना हो जाएगा बच्चों, एक सौ साठ प्लस में टू बी। तो यहाँ से दो सौ चालीस में से अब एक सौ साठ को घटाइए और बराबर में टू बी, है ना। तो ये कितना आ जाएगा बच्चों, ये आ जाएगा दो सौ चालीस में से एक सौ साठ को घटाएगा अस्सी आ जाएगा बराबर में दो बी। तो यहाँ से बी कितना आ गया, बी आपका आ जाएगा चालीस, काटिएगा तो चालीस आ गया, तो बी चालीस आ गया, ठीक है। और एल जो है दिया ही हुआ है, खेत की लंबाई अस्सी मीटर है और खेत की चौड़ाई जो है आयतकार खेत की चौड़ाई वो चालीस मीटर है, ठीक है। अब बोल क्या रहा है, बड़े क्षेत्र का क्षेत्रफल बताए, बड़े खेत का क्षेत्रफल बताए। तो यही ना है बच्चों, बड़ा खेत कौन सा है, एक ये खेत है, एक ये खेत है, कौन सा है आप ही बताइए ना, यही ना है, यही है बड़ा खेत। तो इसका क्षेत्रफल बताना है। कहने का क्या अर्थ है, आयत का क्षेत्रफल। तो आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, एल गुने बी होता है, लंबाई गुने चौड़ाई होता है। लंबाई कितना है, अस्सी मीटर है, चौड़ाई कितना है, चालीस है, तो अस्सी गुने चालीस कितना आ जाएगा, बत्तीस सौ आ गया बच्चों।
बत्तीस सौ। तो ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, आज की इस क्लास में इतना ही। यदि क्लास अच्छी लगी हो तो एक लाइक जरूर दे दीजिएगा और चैनल पे नए हो तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और दोस्तों, यदि आप लोग हमारे पेड कोर्स की मदद से कम समय में एकदम बेहतरीन तैयारी करना चाहते हैं, न्यू बैच एक स्टार्ट किया गया है बच्चों, है ना, आज से ही एक न्यू बैच स्टार्ट किया गया है, तो आप लोग इस बैच को ज्वाइन करना चाहते हो तो आप लोग दिए गए नंबर पे हमें कांटेक्ट कीजिएगा, आपको सारी इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी बैच से संबंधित। यहाँ पर आपको बिल्कुल बेसिक से पढ़ाया जाएगा। जो आप पेड कोर्स पढ़िएगा ना, वहाँ मैथ का हर एक टॉपिक पढ़ाया जाएगा, टेस्ट लिया जाएगा, previous paper करवाया जाएगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टाटा, गुड नाइट।